अलग भी हो सकता है क्योंकि दिमाग में जो आइडिया जा रहे हैं आपने जाते हैं फिर आते हैं चले जाते हैं तो जो भी हाँ यह कुछ बोल रहा है कि जो भी आईडिया आपके मांड में आते हैं उसको लिख लेने से आपको एक मैनिफिट होगा कि क्या आपके दिमाग में जो आईडिया जाया है वो सही है कि गलत है और अगर गलत है तुछ तो सही हो जाते हैं तो गलत है बार बार पढ़िए गाप फिर आपका दिमाग जो है उस गलत आइडियास के लिए क्या बनाना सुरू करेगा तूसरे लोग है उनको भी दिखाईएगा वो भी आइडियास बताएंगे आपको फाइनली किसी प्राव्लम के लिए जो आपका स्टेप्स जो आपने लिख डाला है वो सही हो जाएगा सही हो गें इसका मतलब कि वो प्राव्लम सॉल्वे क्या यह तो लॉजिक की बात है आप इसको मैनूली लिखने का जो तरीका है that approach is called algorithm ठीक है इसको हम लोग क्या कहेंगे अल्गो ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है algorithm is the way algorithm algorithm is the way is the way to write the steps to write the steps came in mind for solving a for solving a problem it provides logical and mathematical approach logical and mathematical approach mathematical approach to write the steps to write steps steps ठीक है सुड़ोड कुंसा कोड सुड़ोड pseudo code can be used for describing algorithm for writing algorithm not describing for writing writing अल्गो ठीक है अब है कि सुड़ोड क्या है प्री सुड़ोड is the code is the code just look like common English communicative English अब इंग्लिस भी लिख सकते हैं अंग्लिस भी लिखके छोड़ सकते हैं ठीक है सब्दक एंग्लिस को दर्षाना है वहीं है जो हमारी बोल्चाल वाली जो बासा है जो dáसा है प्रॉमन इंग्लिस है जो हम चानते हैं सीखते हैं ठीक है कि उसी का हम इस्तनाल करेंगे किसको लिखने में और उसी को हम क्या कहते हैं सोड़ों को ठीक है वैसे रिस्ट्रिक्शन नहीं है हम अलगोरिफ्म को भुषपूरी में भी लिख सकते हैं मगई में भी लिख सकते हैं लेकिन वर्ल्ड गलोबल लैंग्वेज एडाप्टेट किय है हैं गिनलिश को अुटेट को अड़ॉप्ट काया जा रहा एंग्सप्ट किया जा रहा है इंग्लीशन बहतर विख विंदेशं को में लäंगोरिफ्में में लिखने हैं क्या आइंग्थे लिए टो ने टो बेंट चुट शुड़ को मतलब होता है क्या ना जूठा है फॉल्स वरिगोट इस सुड़ बिकॉस इस नौट रिलेट विट कम्पूटर इस नौट रिलेटेड विट कम्पूटर इस नौट इस नौट इस लिए है नहीं है लेकिन यह मददगार है क्योंकि काम का स्टेप लिखा हुआ है और यह सही है तो इसी को देखते हुए जो पाइफन लिखेंगे लिखेंगे तो भी क्या होगा नहीं समझें घर बनाना है नक्सा अब नक्सा को देखके घर बनाएंगे तो घर पर कुछ नहीं है चीजों को बनाने के पहले का आपको लिखना है तो आपको लिखना है तो आपको लिखना है किसमन सुडोकोड तो अंगरेजी है किसुड़ोगड कहा रहा हैं अंगरेजी है कि का अंगरेजी अंगरेजी भासा का परियोग करके एसके हम स्टेप्स को लिखेंगे और जो कूरा लिख देने को यानि यानी algorithm के अंदर जुट सुंगे उनको लिखने के लिए जो पूर्ड हम इस्तेमाल करें वह वह घरेजी होगा common English होगा और उसी common English को हम लोग pseudo कह रहे हैं और pseudo इसलिए कह रहे हैं कि जो हम लिख रहे हैं computer से उसका कोई direct relation नहीं है नहीं आप समझेंगे ठीक है उसका सिर्फ relation है कि जो steps दिमाग में आया काम को करने के लिए उसको मैंने कॉंपी पे लिख दिया और एक बार अगर कॉंपी में लिख दिया तो वो कॉंपी में है अगर भूल भी जाएंगे तो कहां से याद आ जाएगा कॉंपी सिर्फ दिया तो सुड़ कोड दिया तो सुड़ कोड जस्त लुक लाइक कॉंपन इंग्लिश ठीक है इस सुड़ जूठा बिकॉस इस नौट रिलेटेट विद कंप्यूटर आप इसको कंप्यूटर से जोड़ के मत सम्झेंगे कि कंप्यूटर का पाठ है हम इस दिखा हुआ है तो प्रोगाम का अगर लिखा हुआ है और जब इसको फॉलो करके हम तो अगर कोई आप से क्या है तो आपका सिंपल जवाब कि आप ऐसे भी कह सकते हैं कि इस लॉजिकल और लॉजिकल और माथमेटिकल अप्रोच टू राइट अप्रोच टू राइट अप्रोच टू राइट प्रॉब्लम मतलब जो लॉजिक मेरे दिमांग में आ रहा है उसको पॉपी पर लिखने को ही हम क्या काते हैं लॉजिकल तो होगा ही हमको तूसरा लेना है तो इसको भी माली है चूड़ना थो सी इक्वल्ट वह प्लस बी माली तो एक प्रोच क्या हो गया मैतमेटिकल तो लॉजिकल भी लेके चल सकते हैं मैथमेटिकल भी लेके चल सकते हैं दूनों मिला के भी हम काम कर सकते हैं अब फॉर एक्जम्पल जैसे अगर हम इसके एक्जम्पल्स पर बात करें अब एक्जम्पल में अगर हम पॉमन एक्जम्पल से ले ले जनरल एक्जम्पल अभी हम इसको बिल्कुल कम्प्यूटर से अभी हट कर सोच रहे हैं जैसे मेकिंग टी क्या मेकिंग मुझे इसका अल्गोरिस्म लिखना है क्या लिखना है अल्गोरिस्म ठीक है तो कोई कहाएगा कि पहला एक काम गरो कि सबसे पहला काम क्या करो जलाओ टेक दूसरा पुट पॉट केटली रखो तीसरा एड़ मिल्क एंड वाटर जलाओ ती एंड शुगर वाई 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 फो तो इसके बाद आपका क्या हो जाएगा चाए यह स्टेप्स हो गां ज़रूरी ठोड़ी है कि प्लानिंग हो सकता है कि पहली बार आएगा ठीक है और किसी ने कहा कि पुटबॉट नॉट पुटबॉट आच लिए ठीक है पुटबॉट पॉट पॉट कि दूसरा कि एड नहीं पी एंड शुगर कि पीसरा बॉर्ण गैस कि पॉर्थ एड मिल्क एंड वाटर पांच वाए ठीक है तो इसमें क्या होगा आपका यह नहीं बनेगा चाय प्रॉपर नहीं होगा ठीक नहीं होगा गलत है क्यों क्योंकि आप पुट पॉट रखती है टीशू का डाल दिये डैस को जला दिये अब दूद और पानी का इंतिजाम करने में लगे तब तक फत्ती और चीनी क्या हो गया अब डाल के बनाईएगा भी तो चाय प्रॉपर नहीं बनेगा मैं जुब रहा हूं समझनारी बात मतलब स्टेपिंग का क्या हो गया इसमें है रिफें चीजे मैंने सोचा पर प्रॉपर सिक्वेंस मैं नहीं सोचा जिसके वज़े से वह प्रॉपर नहीं हो रहा है अपाली इस गलत से हम सही ज़र सकते हैं अब यह बताने का मतलब हुआ इसका मतलब यह नहीं कि पॉइंडे का दौरान हम जो आपको बताएंगे यह हम आप से जब पूछेंगे तो आप हर बार उसको क्या करके लिखेंगे ऐसा नहीं है यह एक सम्झाने का तरीका है ठीक है कि टेट अब आप से हम पूछें तो यह मतलब नहीं हो कि आप हम पूछें कि वही दो नंबर के जोड़ का अलगोरिस्म लिख कर दिखाओ तो आप गलत लिख कर देते हैं इसा नहीं है पढ़ाने के दोरान हम आपको जो बताएंगे वह सही बताएंगे और जो आप से पूछेंगे वह भी सही होना चाहिए आप गलत अगर लिख रहा है तो आप अपने में क्या करें उसको हमको रिजल्ट आपको क्या देना है तो यह कौमन ऐसे ही में किंटी का आपको अलगोरित्म समझाये थे तिक है आप और भी बहुत सारे अलगोरित्म आज सकते हैं तो जैसे अलगो हमको लिखना है अब यह सब कॉमन इंग्लिश है ना ठीक है और यह जो इंग्लिश है इसको क्या करते हैं सुटू को क्या करते हैं अब जैसे सम आप टू नंबर समको कितना है नंबर्स के बराना है क्या लिखना है इसका अलगोरिफ्म लिखना है क्या लिखना है अलगोरिफ्म लिखना है सबसे पहला काम क्या करेंगे इसको दो तरीके से लिख सकते हैं पहला एक फॉस्क नंबर्स क्या सब्सक्राइब है तेक सेकेंड नंबर चीक है एड थीस तू इन थार्ड वन चीक है और फूर्थ में आपको कोई समझने में दिक्कत है पहला नंबר निजी लिजे और इन दोनों को जोड ती स्रे और और तीसरे को क्या कर देजिए क्या आपका विजर्ट नहीं मिल जाएगा लेकिन यह कंप्लेटली नहीं है लेकिन हमने क्या लिखा कि जितना एक्सप्लामेशन हो सकते इतना करना चाहिए कि हम मैजमेटिक्स जानते हैं पड़ते आ रहे हैं तो हम चीजों को लॉजिकल के साथ साथ माजमेटिकली भी डिटर्माइन कर सकते हैं रिप्रेजेंट कर सकते हैं अब इसको अगर हम एक और स्टाइल में लिखनें इसी चीज़ को अगर हम ऐसे लिखनें टेक फर्स्ट नमबर इन इसमें टेक शेकंड नमबर इन टेक चीज़ को अब आप बताइए कि आपके लिए कौन सा बहतर लग रहा है और यह वाला ज्यादा बहतर नहीं है इस यह आप बिना मैथमेटिक्स को सिर्फ चीजों को कहानी की तरह बता के प्रोपर महीं समझा सकते हैं सब्सक्राइब करें तो भी मैं एक्सेप्ट करूंगा ठीक है सही लॉजिक को आपने डिस्क्राइब किया स्टेप सही लिखा लेकिन इससे बैतर एप्रोच को डिफाइन करने का कौन है जिसमें हम दोनों चीज रखें मैथमेटिकल भी सामिल कर लें लॉजिकल भी रखें लॉजिक्ट क्लियर यस सर थैंक यू ओके तो अब सम आप टू नंबर्स बता दिये हैं तो सब्ट्रेक्शन आप टू नंबर्स नहीं बन जाएगा प्लस एडिशन के लिए माइनस सब्ट्रेक्शन के लिए स्टार अब आप कहिएगा कि हम सर यहां पर स्टार की जगह पर अगर अल्गुरित्म क्रॉस लिखते हैं तो चल जाएगा अल्गुरित्म तक चल जाएगा नहीं हमारा पर परपस एल्गूरित्म सेखने का अभी क्या है कि हम पाइथन में अच्छी तरण से काम कर सके तो थीरे ठीरे एल्गुरेस्म अन उन चीज़ों को भी सामिल करते रहें जो साय पाइफन में रिपेटेड हो जो ऑपरेटर हम को पाइफन में मिलने वाला है वो चीज़ अगर हम यहीं बता दे तो आदत हो जाएगे तो हमारे लिखने के लिए तो मल्टिप्लाई के लिए हम लोग क्रॉस के बजाए आप क्या लिखते हैं यहां पर स्चार लिखते हैं और डिवीजन के लिए को सेंट के लिए हम लोग क्या लिखते हैं लेकिन आप आप इसे लिखेंगे इसको लिखना होगा तो भईया लिखेंगे एस चार और इसको लिखना होगा टो लिखेंगे एसованु सबी सब्सक्राइब Rough लिखते लिखते हैं तो आपको ना पूरब्स में न हो गलत हो जाए नमबर में और हम जाए नमबर में क्योंकि बताने पढ़ाने कर तो यही पर पर चीजों को बताते आगे चलो तो अगर पाइथन के प्रोग्राम में आप ए पाई भी लिख देंगे तो फिर तो आपको नंबर कड़ जाएगा आपको पाइथन में तो हमेशा ऐसे ही लिखना होगा तो क्यों ना धीरे धीरे हम अपनी आदत को अल्गोरिफ्म सही क्या करना सुरू करें सुधारना सुरू करें चीक है एबरीबडी के लिए जहां भी डिविजन पार्ट है और रिमेंडर के लिए आप पॉरसेंट का इस्तमाल करेंगे इसका इस्तमाल करेंगे एंवरसेंट ठीक है यह हो गया अपका एड मेंटर यơ हो गया इतना बेसिक्स क्या मिले गारीं About इतना बेसिक जो आपरेटर से इस पर तो बहुत सारे आप काम निकाल सकते हैं तो अब मैंने आपको दो नंबर को जूड़ना बता दिया तो घटाना गुना करना और भाग देना ये दो नंबर का बना लेंगे कुछ नहीं करना है सिर्फ कहां पर चेंजिंग हो जाएगा यहां पर चेंज कर लेंगे तो एल्गुरित्म लिख लेंगे एनिडावूट के लिए क्या यूज करेंगे मतलब का मतलब मैंत में क्या होता है क्या पढ़े था?! पर्षंट मेंस मा्थमेटिकली परेंगे मुन्गे चिक लिएज कॉझ करेंगे से अपर्षन मेंस माथमेटिकली मैंस माथमेटिकली मैं वे परसेंट आमखलु क्या है जैसे लिखा हुआ है 22% means what? divided by? He is the right. % means 1 by 100. % means 1 by 100. जहां निकालना होगा वहा क्या कर लेंगे? टेके इस सिम्बल का हमको लेके क्या करना है? तो दिखाया जरता है. रेप्रेजेंटेशन का तरीका होता है. हिंडरेण निकालने है तो वन भाई और इस जिमर्व का मतलब कि लिख दे गया है कि सिम्मल लिखेंगे तो क्या हो जाएगा वो अलग चीज़ीज जैसे एकस्सल में आप परॉसेंट लिखेंगे तो वो क्या कर देता है वेन भाई कर देता है तो जहां नहीं होगा परसेंट वहाँ पर हम क्या लिख देंगे वन पाई क्लियर ओके अब हमको निकालना है एक कुछ एक्जम्पल्स और एक आथ देते हैं ठीक है और कुछ आप नहीं कि अवरेज निकलना आपको आता है अब एल्गोरिफ हम लोग जो लिख रहे हैं कि एवरेज ऑफ कितना नंबर का त्यूरी नंबर्स अभी ले लेते हैं कि इसका अपको लिखना है क्या क्या करना होगा पता चाहिए हम लिखते चलते हैं अच्छा कोई अगर इंपुट लिख देगा तो घलत हो जाएगा हमको समाज में आना चाहिए तो टेक या इंपुट तो तंत रहां ठीक है टेक आप ऐसे वे वन बाई वन भी लिख सकते हैं टेक त्री नंबर्स इन किस में लिख सकते हैं त्री नंबर्स इन ए कॉमा बी कॉमा 56 बेटिंग में जॉइन कर लिजिए उसको और और बने कि इसको वारियेबल बनते क्या रहते हैं कि वी नाम रख सकते हैं डिहां जो आलफाबेट इसे यह रखना चाहिए तो बसमें यूज करेंगे तो मिल यूज करेंगे किसे यूज करेंगे अपना नाम किसी का विनाम ठीक है तो प्रॉब्लम के सुटेबल अगर नाम रखे तो ज्यादा बहतर है तो जैसे हम को एवरेज निकलना है तो हम रिजल्ट को क्या लिए यह भी जी और इसमें हम क्या कि एं तीनों को जोड़ना है और अब तुमारे पास रिजल्ट किसमें स्टोर हो चुका है एवरेज में क्या लिख दोगे तो डिस्प्लेव और प्रिंट लिख दिजिए कंशा लिख दिजिये जिसे हमको समाझ में ऐग के वहाँ यहां पर भैलु लिया जा रहा है यहां पर ला को दिखाया जा रहा न लिख जार परःश्य करेंगे क्या कोन्क्त नहीं डिलिय्या इसको ऐसे लिखा जा सकता है अगर मैं लिखों यहां पर तो इंपूट इनपूट का मतलब भी लेना ही होता है तीन वैलू लीजे इन पूट थृी नंबर्स नंबर्स इन किसमें कि दूसरा कोई टेक के बजाए कोई लिख देगा लेट मनमाना किसको एभी जी और इसमें लिख दिया ए प्लस दी प्लस सी बाई त्री यह भी एक्सेप्टेड ठीक है और थर्ड इस इस प्ले की जगह पर किसी ने लिख दिया किसी ने लिख दिया सू क्या एभी जी यह भी सही समझ गहां है कि अबरे तीन नंबर का निकालना तो पहले तीन नंबर ना आना चाहिए कि लिखने है तो क्या जरूरत है यह लिखने का लिखा हुआ है कि माइटमेटिक्स का यह ने फाइदा है कि लिखने के वजाए से लिख देंगे हम समझ जाएंगे यह तो आपको दिख के पता नहीं चल रहा है कि अपको भी पता चल रहा है हमको भी पता चल रहा है मैट सब पढ़ा हुआ है मैट क्लाज मरसरी से सुरू होता है होता है तो अब इस चीज़ों को लिखने के अलावा वह भी डालना चाहते हैं कि लगते हम ना हम लिख देंगे लिख देंगे को देख करते हैं कि हमको वर्क समझ में आना चाहिए बस जो काम है वह होना चाहिए हमको उससे कोई परहेज महीं सब्सक्राइब और सिखा रहे हैं तो आपको सिखना भी थो है कि हम इसी स्टाइल में बता है अब जैसे आप जो भूलें हमको चिक लगा लेकिन वह अगर हम संटेंस वे में चले जैसे मुपर वाले में चाहिए जोड़ने वाला बतायता है कि टेक फॉस्ट नमबर टेक सेक अगर आप उसे लिखना चाहते हैं तो लेकिन हम सब सिखा रहे हैं तो अगर आप मैं नहीं जानते हैं तो मैं तो आप नहीं पड़े हैं तो अलग की बात को लिगन इसा जो है नहीं कि तो जैसे बता रहे हैं वैसे आपको बनाना इस तरह से आपको फॉलू अप करते चले जाना है तो अब्रेज बना दिए हैं क्या-क्या और बनाएंगे ? होम वर्क में आपको हम रखते हैं यहां पर सिंपल इंट्रेस्ट मिकाल लेंगे सिंपल इंट्रेस्ट का क्या फर्मूला होता है कि भाई कि क्या क्या इन्पुट आपको कराना होगा मैसेज कैसे लिखेगा इंट्र थ्री नंबर से पी कोमा आर कोमा टी लिख सकते हैं चल जाएगा लेकिन अच्छा होगा कि इंट्र या इन्पुट ठीक है या टेक प्रिंस्पल रेट एंड टाइंड टू अपी कोमा आर कोमा यानि जैसा प्रॉब्लम है इन्फोर्मेशन अगर उसके अनुसार अगर आप रखेंगे तो वह ज्यादा सुटेबल और बहतर माना जाएगा ज्यादा एलोग्रेटिव माना जाएगा तो बन जाएगा ओके तो जब एसा ही आपसे निकल जाएगा अच्छा एरिया ओफ ट्रेंगल आपसे निकल जाएगा यसर इसका फर्मूला होता है वन बाइट इन्टू एच डिवाइडिंग बाई ऐसे लिग देंके तो सही है इसमें क्या-क्या इंपुट कराईएगा पेसेंड आई हो जाएगा जिसका भी बना सकते हैं एरिया ओफ एस्क्वाइर यह एरिया ओफ रेक्टेंगल हो गया अब एरिया ओफ एस्क्वाइर में आईए चीक है इसमें क्या होता है side into side इसमें क्या इंपुट कराना होगा कितना बार एक बार वेरिगुट लेकिन मॉल्टिप्लाई होगा दो बार, input होगा, एक बार, multiply होगा, दो बार, very good, और area of, ये area of triangle हो गया, area of rectangle आपका हो गया, एल इंटू बी, length, चीक है, तो, sort में आप एल भी भी ले सकते हैं, तो इसमें आपको input कितना लेना होगा, दो, एक length, और एक, चीक है, तो ये आपके लिए ये चार homework रहा है, चारो homework बनाएगा, और इस पे आपको लगता है, और कुछ बनाया जा सकता है, आपके दिमाग में आ रहा है, तो वो भी आप बना डालिएगा, इसके अधार पे आपको लगता है, और कुछ बनाया जा सकता है, तो वो भी आप बना डाल और जो ऑनलाइन में वो लोग भी रखेंगे अगर किनिका देखना होगा तो स्क्रीन सेयर का परमिशन देंगे चिक है वह स्क्रीन सेयर के जरी है अपने कोपी को प्रेजेंट कर सकते हैं ठीक है मैं चेक कर लूँगा उसके क्लिए पीडिए पापका नहीं गया है और एक मिनट रुख जाए है अरे रुखिए भाई रुखिए एक्सपोट पीडिएफ एक्सपोट और इसकों चले जाते हैं दिस पीसी में टीट्राइब में आते हैं और आपका एक न्यूव फोल्डर क्रियेट कर देते हैं पीसीए एके यू फर्स्ट इकीस ते चौविस और आपका बैच वन है ना पी वन है और पाइथन में लिख देते हैं और यह किस तरीक का है अपच बाइस का है तो बाइस नौ इकीस चीक है चलिए सेव हो गया और यह हो गया कितने तरीक का और पीच में तो ऐसा ही चला था रिविजन चला था ना सब्सक्राइस नौ इकीस स्ब्सक्राइस उस्ब्सक्राइस स्ब्सक्राइस